देखिए आज का जो फैसला स्पेशल कोर्ट एना ये की कोर्ट स्पेशल कोर्ट की तरफ से जो मक्का मस्जिद बंधमाके के उपर फैसला आगा है जिसमें आरेसेस अभीनो भारत के पांच कारकुनों को बाइज़द बरी कर दिया गया है इस फैसले से ना सिर्फ हिंदुस्तान के मुसल्मान बलके सेकलर जहन रखने वाले तमाम ताखतें को एक मानों में कमजोर कर जिया गया है इस फैसले से और जो टर्रिरिजम के खिलाफ में जो लड़ाई है उस लड़ाई को भी कहीना कहीं कमजोर कर जिया गया है यह जो मक्का मस्जीद में बम धमाका हुआ था दो हजार अठारा में दो हजार साथ के दिन तो बम धमाके के फौरी बाद में कुछ आईपियस आफिसर्स हिदरबाद के पुलिस में डिपार्टमेंट में जो काम कर रहे थे मीडिया में आएं वो लोग आकर ये बयान लिए कि ये बम धमाका जो है कोई मुस्लिम तन्जीम हुजी और आपके इसका तालुख और कोई लड़कों का भी नाम लिए शाहिद बिलाल वगरा तो ये बम धमाके में जैसे ही सीनियर आईपियस आफिसर्स हुजी तन्जीम का नाम लिए सारा इंवेस्टिकेशन मुस्लिम आर्गनिजेशन के पिछे गया तकरीबन एक सौ से जायत बच्चों को गिरफतार किया गया बम धमाके या सुनके जो लोग मस्जिद के बाहर भाग कर आए उनके ओपर पॉलिस फाइरिंग करके आठ अजमी को खरीब खरीब मार जिया गया और बम धमाके में तकरीबन आठ अजमी को मार जिया गया पचास से जायत जखमी होए थे बम धमाके में उसके बाद में ये हुआ कि जो इन्वेस्टिकेशन चल रहा था मुस्लिम बच्चों की गिरफतारी हो रही थी तो मजलित बचाव तहरी की तरफ से हमने एक मेमोरेंडम अब उस वक्त के चेरमेंट माइनरेटिस कमीशन स्टेट माइनरेटिस कमीशन यूसुफ खुरेशी साथ को दिया था उन्होंने एक कमेटी दायर की थी जो एल रवी चंदर वन मैन कमीशन एल रवी चंदर एड़ोकेट की कमेटी तो ये पूरे जो लोग गिरफतार होएते हैं उनसे जेलों में जाकर मुलाखत किया गया था और एक कमीशन ने एक रिपोर्ट दी थी के जिसमें ये वाज़ तोर पे लिखा गया था और जो पूलीस फईरिंग में जो आठ लोग मरे थे उसके अंदर जो है एक भासकर रहो कमीशन बलके खायम किया गया था छे साल के बाद में भासकर रहो कमीशन भी अपनी रिपोर्ट दी वो रिपोर्ट में भी आज तक एसमेली में नहीं दिया गया और ये जो एनाईए पहले तो इस केस की तेखिखा सीवी आई कर रही थी उसके बाद में एनाईए को दिया गया तो एनाईए जो है वनाव दी ब्रिलियंट इन्वेस्टिगेटिव एजन्सी सारी दुनिया में मानी जाने वाली और हमारे जो हिंदोस्तान के टैक्स पेयरे उनकी तरफ से इसको पैसे दिये जाते हैं और आम पॉलीज डिपार्टमेंट में और इनाईए में काम करने वालों को तीन गुना ज्यादा तंखा दी जाती है तो उस वक्त पे जो बच्चों को गिरफतार किया गया था तक्रीबन तीन अलग-अलग केसस में मक्का मजीद बं दमाके में नहीं दाले थे बलके तीन कांस्परेंसी केसस जो है गोबालपुरम पॉली स्टेशन के केसस थे तो सीबी आई ने आशीमा नंद को गिरफतार किया पहले उसके बाद में असीमा नंद के कनफेशनल स्टेट्मेंट जो तुस हजारी कोट को दिली में जो बयान दिया गया थे इखबाली जुरूम तो ये बयान के अंदर आघ स्वामी असीमा दे कही लोगों की इसमें नाम लिया थे और सुख अलग-अलग जो ज जो जो इसमें रोल था जिसका इंवेस्टिगेशन में जो गुचति का ताम लिया गया था लूकες शर्मा का भरत का ना नाम लिया था राजंडर चौधर सीनियर मोस्ट लीडर्स परचारक से इनके नाम लिये गए थे और इस नाम में सबसे बड़े मकामजीद इन्वस्टिकेशन में असीमानन के ब्यान में है कि सादवी प्रग्या सिंग ठाकुर भी इसमें बनाव दी वियाई अधुलिगा की तरफ से सादवी प्रग्या सिंग ठाकुर को कभी भी मकामजीद बेलास्ट कीश में Porkyus नहीं बनाया गया और दूसरी चीज जो है कि आठ अदमी में से पाँच अदमी के ओपर फैसल आया दो आदमी जो है संदीप भी दांगे और राम चंदरन कालसा गरे यह आज की तारीख तक यह लोग लापता है एनाईय को नहीं गिरफतार करे तो एनाईय कैसी इंवेस्टिगेशन एजनसी है बतलाई है कि ग्यारा साल के अर्से में दो आदमी को गिरफतार नहीं कर सक रही है और एक जो है सुनील जोशी यानि यह स्वामी असीमानंत के इखबाली बयान में सुनील जोशी को भी वन आफ दी इंपार्टन कांस्पिरेटर करा दिया गया बाद में उसका मडर हो जाता है रस्ते में और उस मडर करने वाले की भी तैखिकात आज की तारिफ तक किसने किया यह बात मालूम नहीं होती है तो पहले तो बम घमाका हुआ उसके बाद में पुलीस फैरिंग में मुसल्मन लोग मरें फिर उसके बाद में पुलीस अजियत ने एक सो से जाय बच्चों को गिरफतार किया गया और फिर उसके बाद में भास कर रहो कमीशन का खयाम किया गया भास कर रहो कमीशन के रिपो पूरी कारवई जो ही 11 साल के अरसे में 173 विटनेसे में 100 से उपर विटनेसे हास्टाइल हो गए खुद असीमानंग जो बयान दिया उसमें हास्टाइल हो गए तो आपको मैं ये बात बतलाना चाहरा हूँ के जो बेस्ट बेकरी वाकिया हुआ था जिसमें जहीरा शेख जो है कंपलेनन्ट थी एक बीजेपी, एमेले और एमपी के ओपर कंपलेन्ट था कि इन्हों ने मेरी अफराद खानदान को जला कर मार दिया बेस्ट बेकरी में गुजरात रायट्स के दोरा बाद में वो केस जो जेपी वाले उसमें इन्वाल नी है, तो जहीरा शेख के केस में जहीरा शेख को जजज ने पांच साल की सजा सुनाई थी, तो अगर कोई बयान जजज के सामने देने के बाद में हास्टाइल होते हैं, तो उनके लिए पांच साल की सजा खानून में है, तो आज जो है, जो सामने भायाद दे रहा है अखबाली जुरूम कर रहा है और फिर आज इनकी बाहिजद बढ़ी और ही लैक आफ एविडेंस तो यह क्या साजिश है समझ में आ रहा ही नहीं जजज साब जो है के फाइसला सुनाएं सो तीन चार घंटे के बाद में इस्तिफा दे दिये रहे उन से तमाम के मुझमीन जो हमी नहीं हो भारत और RSS के लीडर से धीरे धीरे करके इनको बाइजद बरी करते जा रहे हैं धीरे धीरे इनको बेल देते जा रहे हैं तो आखर हिंदुस्तान के मुसल्मान या हिंदुस्तान का सेकुलर जहन रखने वाला जो गएर मुस्लिम है वो जो भी आप पेश करते हैं इन्वेस्टिकेटिव एजन्सिस उसके ओपर फैसला होता है और सबसे बड़ी चीज यह है कि जो मुस्लिम खियादत का जो दावेदार दावा करने वारी जो शाथियत है मंजली से इत्यादल मुस्लमीन खास तरप असद अद्दिन और अकबल अद्दिन वेसी सारे हिंदुस्तान में फिर के एक धंडोरा पिटते हैं मुस्लिम खियादत का यह जिस वकद बम धमाका हुआ उस वकद कांगरेज गौर्णमेंट थी उस वकद M.I.M. उनके साथ थी M.I.M. अंड कांगरेज दोनों मिलके U.P.A. सेंटर में थे और स्टेट में थे बम धमाके के बाद में जो पोलीस फाइरिंग हुई वो खाती पोलीस के उदेदारों के खिलाफ में आज की तारिख तक कोई आक्शन नहीं हुई और उसके बाद में जो भासकर रौक कमीशन की रिपोर्ट आज की तारिख तक S.M.I. में नहीं टेबल हुई आजरा परदेज स्टेट माइनरेटिस कमीशन की रिपोर्ट आज तक S.M.I. में टेबल पे नहीं आई वो तो मजली से इत्याद मुस्लमीन कांग्रेस के साथ थी मुस्लिम बच्चों को गिरफतार किया गया 18 महीने उनको जेल में रखा गया इलीगल डिटेंशन टार्चर सेल में रखके उनको टार्चर किया गया ये लोग जब खामुश थे बच्चे बाइज़त बरी होने के 22 महीने के बाद में क्योंके उस वक्त की कांग्रेस गॉर्मेंट बहुत बद्दाम हो गई थी और मजलिस इत्याद मुस्लमीन की खियादत भी कुछ नहीं की मक्का मजीद बंबलास केस में बनके बाद में जो है चन्द बच्चों को माइनरेटीस फाइनांस कारपोरेशन की तरफ से लोन्स के तोर पे आटोस दिलाए गए ये बताने के लिए कि हमने मक्का मजीद के लोगों के लिए बहुत कुछ किया और अक्सर मजलिस के तकारीख में ये कहा जाता है कि हमने किरन कुमार रडी को मजबूर करके कंबंसेशन दिला एक एक लाक रुपए जो एलान किया गया था SMA में आज की तारीख तक वो एक लाक रुपए कोई बच्चों को नहीं मिले ये बात हकीकत है अब आज मौजूदा बतनाई है चार साल होता ते लंगाना अलग होके TRS की गौवर्नमेंट है और आज में हम साथ में है TRS की गौवर्नमेंट के चार साल के अरसे में तकरीबन बीसो मरतबा असद अद्दिन होई सी, अकबर अद्दिन होई सी, C.M.K.C.R. साब से मिले दस मरतबा SMA का सेशन हुआ कभी भी एक मरतबा ये जो विटनेस हास्टाइल हो रहे थे इन नहीं है, इन्मेस्टिकेशन सही नहीं कर दी थी इसके ओपर कभी आवाद नहीं उठाए मंजलीस की खियादत एक दावा ये करती है कि हम हवाओं में बोसु कर कहते हैं कि बारिश होने वाली है हमारे मुखालिफिन मोटी मोटी बूनों में भीक कर कहते हैं कि बारिश होने वाली है तो मंजलीस की खियादत असद अद्दिनोएसी और अकबर अद्दिनोएसी की वो हवाओं में बोसुने की जो सलायत है वो कहां पर गई 173 विटनेसस में से और 100 विटनेसस हास्टेल हो गए और उसके ओपर ये क्यों नहीं हुआ ये हवाओं में बोसुने की सलायत क्यों नहीं गई तो इन तमाम लुकात पर हमको गोर करना चाहिए जहां पर मैं बीजेपी एन आईये कल तक बीजेपी ये कहती थी कि CBAE is the parrot of Congress Government आज NIA has become the parrot of BJP Government जहां पर हम BJP को जिम्मेदार खरार देते हैं जहां पर हम NIA को खरार इस फैसले पर इस खातियों को जो बाईजद बरी कर दिया गया ये जिम्मेदार है वहीं TRS Government और मजलिस इतिहाद नमसलमीन की खियादत भी बराबर की जिम्मेदार है इतनी खियादत इतनी ताखत पर खियादत रखने के बावजूद मका मजजित के खातिलों को कैफर किर्दार तक नहीं पहुंचाए अकबर अदिनों इसी के उपर हमला होता है तो दस साल की सजा होती है अल्ला के घर पे मका मजजित में सजा बने वालों को कोई सजा क्यों नहीं होती है अल्ला के बावजूद